मैं यति वर्य कुमार विजय आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी को दीपावली के शुभ पर्व पर मेरी तरफ से आप सभी को, आपके पूरे परिवार को हार्दिक शुभकामना देता हूं और मां लक्ष्मी जी से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी पर इस साल महालक्ष्मी की विशेष कृपा बने और आपके ऊपर मेहरबानी रखें। आप सभी की मनोकामना इस वर्ष में जो है वह पूरी हो जाए और आप सभी का आने वाला साल जो है हंसी खुशी और सुख समृद्धि के साथ बीते। आज मैं आपको इस वीडियो में जो है दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी जी के माता के पूजन का शुभ समय और माँ लक्ष्मी जी के पूजन की विधि बताऊंगा और साथ ही आपके नौ प्रकार के विशेष जो है चमत्कारिक मंत्र भी मैं बताऊंगा। इन नौ प्रकार के मंत्रों में से आप कोई भी एक मंत्र दीपावली की रात 28 माला करके सिद्ध कर सकते हैं। मैं आपको लक्ष्मी माता की मंत्रों की मंत्रों के साथ में पूजा करने की जो है विधि वह भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छे से शुभ समय में माता जी का लक्ष्मी पूजन करें तो जैसे मैं यह वीडियो बनाकर आपको दे रहा हूं, आप मेरा यह वीडियो चालू करके जैसे जैसे मैं बोलूं वैसे वैसे करते रहें और मेरे वीडियो को देखकर आप जो है महालक्ष्मी माता का पूजन इस दीपावली के दिन करें। माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर जरूर बनी रहेगी। वैसे मैं आपको बताऊं <clears throat> कि मैं हर साल दीपावली के दिन यहाँ मेरे महालक्ष्मी माता का पूजन विशेष विधि से किया करता हूँ और मेरे इस महापूजन में आप दर्शक जो है वह काफ़ी लोग मेरे से अपने नाम से, अपने परिवार के नाम से, अपने व्यापार स्थान के नाम से, अपने फर्म के नाम से मेरे से यहाँ महालक्ष्मी माता का पूजन करवाते हैं। बहुत लोग करवाते हैं। इस बार भी मैं यहाँ महालक्ष्मी माता का पूजन करने वाला हूँ। अगर आपकी इच्छा है कि आप मेरे से यहाँ पर दीपावली के दिन महालक्ष्मी माता का पूजन करवाएं तो मैं आपके लिए, आपके परिवार के लिए, आपकी फर्म के लिए, आपके व्यापार के लिए यह महालक्ष्मी माता का पूजन करूंगा। आपके लिए यह मैं सूचना दे रहा हूं कि इस महालक्ष्मी माता का जो पूजन आप मेरे से करवाना चाहते हैं, इसका जो दक्षिणा शुल्क मैंने रखा है वह मात्र तीन हज़ार रुपये है, वह आपको बैंक में भरना है। इसके बाद में मैं आपके लिए हर साल की तरह पूजा करूंगा। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप महालक्ष्मी माता का पूजन दीपावली के दिन करते हैं तो निश्चित ही माँ लक्ष्मी जी की कृपा आप पर पूरे साल बरसेगी और सुख समृद्धि भी आपकी जो है बढ़ेगी। अगर मेरा यह वीडियो आप पूरा देखें और समझें कि पूजा कैसे करें तो यह अच्छा रहेगा। यह बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है क्योंकि महालक्ष्मी माता का संबंध धन से होता है और धन का जो संबंध है हमारे जीवन की सहूलियत, सुख समृद्धि और आराम से होता है, इसलिए आप मेरा यह वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखें। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप जय माँ लक्ष्मी को ज़रूर, जय माँ लक्ष्मी आप ज़रूर लिखें और या फिर दीपावली की शुभकामना आप सभी देशवासियों के लिए ज़रूर लिखें। हैप्पी दीपावली, शुभ दीपावली, कुछ भी लिखें आप, लेकिन नीचे कमेंट बॉक्स में दीपावली से संबंधित कोई शुभ बात ज़रूर लिखें। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि अनेक लोग जो है महालक्ष्मी माता का पूजन कैसे किया जाता है यह नहीं जानते हैं। वो सीधा दीपक करके, अगरबत्ती करके, भोग लगा के भावना होती है, वही बस पूजा होती है। जितना करते हैं वह भी अच्छा है, लेकिन मैं जो विधि विधान के साथ में आपको इस वीडियो में बताऊंगा, आप मेरा वीडियो चालू करके अपने यहाँ लक्ष्मी पूजन कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दीपावली के दिन का पंचांग और गादी स्थापना करने का जो मुहूर्त है, स्याही आदि भरने का जो मुहूर्त है और लक्ष्मी माता के पूजन का जो समय है वह मैं आपको बताऊंगा। अगर आप मेरे बताए गए मुहूर्त में लक्ष्मी माता का पूजन करेंगे तो निश्चित ही आपको माँ लक्ष्मी की पूर्ण कृपा प्राप्त होगी और आपको अपने जीवन में जो है काफ़ी समस्याओं का समाधान भी मिल जाएगा, मुक्ति मिल जाएगी। दीपावली का दिन जो है वह 12 नवंबर 2023 रविवार को मनाया जाएगा। कार्तिक मास की चतुर्दशी उस दिन जो है दोपहर दो बजकर चवालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद में जो है अमावस्या शुरू होगी। स्वाति नक्षत्र मध्य रात्रि दो बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। उसके बाद में विशाखा नक्षत्र शुरू होगा। आयुष्मान योग जो है शाम चार बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद में सौभाग्य योग जो है शुरू होगा। शकुनीकरण दोपहर को दो बजकर चवालीस मिनट तक रहेगा। फिर चतुष्पादकरण शुरू होगा। चंद्रमा दिन रात तुला राशि में गोचर करता रहेगा। रविवार को जो है पश्चिम दिशा में दिशाशूल रहता है। अभिजीत मुहूर्त जो है दोपहर में रविवार को बारह बजे से बारह बजकर चवालीस मिनट तक रहेगा। विजय मुहूर्त दोपहर में दो बजकर ग्यारह मिनट से दो बजकर पिचपन पिचपन मिनट तक रहेगा। और अमृतकाल का जो समय है वह शाम को पाँच बजकर चालीस मिनट से शाम को सात बजकर आठ मिनट तक रहेगा। और निशिता का जो मुहूर्त होता है वह रात को ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से मध्य रात्रि जो है बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। सूर्योदय का समय जो है रविवार को छह बजकर चौपन मिनट पर सुबह रहेगा और सूर्यास्त का जो समय है वह शाम को पाँच बजकर पचास मिनट पर होगा। इस साल दीपावली का जो त्यौहार है उस त्यौहार के दिन चार ग्रहों की युति ऐसी होगी जिसके अंदर माना जाएगा, जैसे कि 12 नवंबर रविवार को तुला राशि में चार ग्रहों की एक साथ युति होगी। तुला राशि के स्वामी जो है शुक्र, और इस साल तुला राशि में सूर्य, चंद्र, मंगल और केतु की युति तुला राशि में हो रही है। ग्रहों में सूर्य को सभी ग्रहों का राजा और चंद्रमा को मन का कारक और रानी माना जाता है। केतु की छाया ग्रह मंगल, चंद्र और सूर्य पर रहेगी, उनकी युति साथ में है इसलिए तो एक तरह से अगर देखें तो तीनों ग्रह चंद्र, मंगल जो है वह अस्त रहने वाले हैं। दीपावली के दिन महालक्ष्मी माता का जो पूजन करने का शुभ समय रहेगा वह शाम को पाँच बजकर उनतालीस मिनट से सात बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। मैं आपको महालक्ष्मी माता का पूजन करने का सही शुभ समय बता देता हूँ एक बार फिर। शाम को पाँच बजकर उनतालीस मिनट से सात बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद में जो इसके साथ में ही जो है प्रदोष काल में भी कई लोग पूजा करते हैं, तो यह जो प्रदेश प्रदोष काल का जो समय है वह शाम को पाँच बजकर उनतीस मिनट से आठ बजकर रात को आठ मिनट तक रहेगा। इसके बाद में जो शाम को वर्षभ काल में भी कई लोग जो है पूजा करते हैं, तो वो वर्षभ काल का समय और जो है अपने पाँच बजकर उनतीस मिनट से प्रदोष काल निशिता काल के साथ में जो है शाम को वर्षभ काल में भी पूजा की जा सकती है। वर्षभ काल का समय है पाँच बजकर उनतालीस मिनट से रात को सात बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। गादी स्थापना और स्याही भरने का या कलम दवात संवारने का जो शुभ समय रहेगा वह किसी भी आप शुभ के चौगड़िए में कर सकते हैं। तो रविवार के दिन जितने भी अच्छे चौगड़िए हैं जिसमें आप गादी स्थापना, बही खाता या जो भी है कलम दवा संवारने का काम करना चाहें, तो मैं आपको चौगड़िया भी अच्छा बता देता हूँ कि शुभ का चौगड़िया दोपहर में एक बजकर छब्बीस मिनट से दो बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। यही शुभ का चौगड़िया वापस शाम को पाँच बजकर उनतीस मिनट से सात बजकर आठ मिनट तक भी रहेगा। अमृतकाल का जो समय है वह शाम को सात बजकर आठ मिनट से आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा और चर का जो चौगड़िया है वह रात को आठ बजकर सैंतालीस मिनट से दस बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। मध्य रात्रि को बारह बजे के बाद में जब तेरह तारीख शुरू हो जाएगी तो लाभ का चौगड़िया रात को एक बजकर चौवालीस मिनट से शुरू होगा और तीन बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त में भी आप जो है वह पूजा कर सकते हैं और इन्हीं मुहूर्त में व्यापार स्थान में गादी है की स्थापना आप कर सकते हैं, दवात है, स्याही है, बही खाता आदि का मुहूर्त पूजन कर सकते हैं। एक बात मैं यहाँ आपको विशेष नोट दिलवा देता हूँ कि दोपहर में राहु काल का जो समय है वह शाम को चार बजकर अट्ठाईस मिनट से पाँच बजकर पचास मिनट तक रहेगा। इस टाइम को आप छोड़ दें, उसके बाद में पाँच बजकर पचास मिनट के बाद में आप जो है घर के अंदर माँ लक्ष्मी माता का पूजन करें, घर के अंदर दीपक जलाएं, घर के बाहर दीपक जलाएं, घर को दीपक से पूरा सजाएं और माँ लक्ष्मी माता का पूजन करके आप आशीर्वाद ग्रहण करें। और राशि के अनुसार जो मंत्रों के जाप है या आपको कोई तांत्रिक सिद्धियां आदि करनी है या गणपति, लक्ष्मी माता, पद्मावती माता, इंद्र देवता, काली है, कुबेर देवता आदि के जो है पूजन करने का समय है, वह भी आप इन समय में इन मंत्रों जो भी आपके पास मंत्र है उनके साथ में आप कर सकते हैं।
जो मैंने अभी आपको समय बताया है, तो इस समय में आप अपने गुरु से प्राप्त मंत्र द्वारा साधना करें। रात के समय में, दीपावली के रात में, या फिर छोटी दीपावली होती है उसको काली चौदस भी बोलते हैं, उस रात में भी अगर कोई साधना करते हैं तो वह जरूर सिद्ध होती है। तो इसका लाभ भी आपको पूरा मिल जाएगा और पूरे साल में आपका जो भाग्योदय है वह शुभ योग बना, भाग्योदय होने का शुभ योग बना हुआ है। तो आप इस दीपावली के दिन जरूर कोई ना कोई सिद्धि साधना या मंत्र साधना आदि जरूर करें। आप अपने राशि के जो देवी देवता होते हैं तो उनके मंत्रों का जाप करें। आपके राशि के जो यंत्र आपके पास में है, मंत्र आपके पास में है, उनका भी पूजन स्मरण करें और यति गुरु भगवंतों के आशीर्वाद से जीवन में आ रही समस्याओं से आप मुक्ति भी पा सकते हैं। मैं हर साल दीपावली पर यहाँ महालक्ष्मी पूजन करता हूँ, जिसमें बहुत सारे लोग अपने नाम से पूजन करवाते हैं, यह मैंने आपको बताया है। तो आप भी मेरे से करवा सकते हैं। इसका शुल्क मैंने दक्षिणा के रूप में तीन हज़ार रुपये रखा है। मैं आपके नाम से, आपके परिवार के नाम से, आपके व्यापार के नाम से पूजन करूंगा। अगर आप मेरे से फ़ोन पर दीपावली से संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं या पूजा करने का या और अन्य किसी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो नंबर आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं nine four six two five seven five two nine one. इस नंबर पर आप संपर्क करें और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं दीपावली के धनतेरस के दिन से दीपावली के दिन तक मेरा फ़ोन चालू रखूँगा, आप मेरे को फ़ोन कर सकते हैं, लेकिन मैं ज्योतिष की बातें नहीं करूँगा उस समय। आ, आप मेरे से भी अपनी राशि के अनुसार जो है यंत्र मंत्र आदि की जानकारी धनतेरस के दिन से कर सकते हैं। और अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि महालक्ष्मी माता का पूजन करने से आपको क्या लाभ मिलता है और महालक्ष्मी माता का पूजन करने की विधि क्या है। तो यह सारी विधि अब आप मेरा जो है वीडियो ध्यान से देखें और यहीं से आप मेरा वीडियो चालू करके अपने घर में जैसे मैं बोलूं वैसे वैसे आप चीज़ें करते रहें। आपका महालक्ष्मी माता का पूजन बहुत अच्छा और शुभ हो जाएगा। महालक्ष्मी जी की पूजा करने वालों को लक्ष्मी माता, सरस्वती माता और गणेश जी का फोटो लेना चाहिए। पहले मैं आपको यह जो भाग बता रहा हूँ, आपको महालक्ष्मी माता पूजन करने के लिए क्या-क्या सामान चाहिए, यह सामान की लिस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। आप मेरा वीडियो देखकर पहले से ही यह सारा सामान जो है लाकर अपने दीपावली के दिन पूजन के स्थान पर रख लें और फिर जैसे जैसे मैं बताऊंगा वैसे पूजन कर लेना आप। तो दीपावली का पूजन करने के लिए लक्ष्मी माता का फोटो, सरस्वती माता का फोटो, गणेश जी का फोटो, और अगर आप जैन हैं, जैन विधि से दीपावली के पूजन करना चाहते हैं तो महावीर स्वामी का फोटो भी आप रख के विधि विधान से पूजा कर सकते हैं। दोनों विधि अलग अलग प्रकार की होती है। यहाँ आज के वीडियो में मैं केवल आपको लक्ष्मी माता की पूजा विधि कैसे की जाती है यह बताऊंगा। सबसे पहले तो एक पाट चाहिए, लाल कपड़ा चाहिए पाट पर बिछाने के लिए, मोड़ी चाहिए हाथ में बांधने के लिए, कुमकुम चाहिए माता जी का पूजन करने के लिए, चंदन चाहिए, पंचामृत चाहिए, शुद्ध जल चाहिए, घी <clears throat> घी का दीपक चाहिए, खुशबूदार अगरबत्ती चाहिए, कपूर चाहिए, लौंग चाहिए, इलायची, दूध से बने मिठाई, घर में पकाए हुए पकवान आदि। और ऋतु के अनुसार जो फल होते हैं, जैसे सेब है, केला है, तरबूज है, मतीरा है, सिंगोड़ा है, सीताफल है या खील बतासे आदि जो है वह आप खरीद कर रख लें। फूल, फूलहार और माता को चढ़ाने के लिए लाल रंग की गोटे किनारीदार लगी हुई चुनरी चाहिए, एक घंटी चाहिए घंटी बजाने के लिए आरती के समय, और एक घड़ा यानी घड़ा यानी छोटा लोटा तांबे का चाहिए जिसको कुंभ बोलते हैं, उसके ऊपर नारियल रखने के लिए आपको दो नारियल लेने पड़ेंगे। एक नारियल अपने यहाँ रखेंगे, एक नारियल को हम पूजन के समय दरवाजे पर जो है वह बधारेंगे यानी फोड़ेंगे। और इसके अलावा दरवाजे पर आप जो है मेन गेट पर आप उसको तोरण बोलते हैं, उसमें फूल है, आम के पत्ते हैं, अशोक के पत्ते हैं, वह बांध कर लटकाए जाते हैं, तोरण बांधा जाता है। और एक गोटा चाहिए। उसके अलावा अबीर है, गुलाल है, सेंट है आदि, ये जो पूजन में आने वाली साधारण चीज़ें हैं वह आप सब खरीद के रखें। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर घंटी का बटन दबाएं, ताकि जैसे ही मेरा कोई नया वीडियो पोस्ट होता है तो तुरंत आपको सूचना मिल जाए। अब देखते हैं <clears throat> कि लक्ष्मी माता का पूजन कैसे करें। जो मैंने सामान बताया वह आप पहले ले आए होंगे ज़रूर। तो अब आप एक सफ़ेद कागज़ के ऊपर लाल पेन से या कॉपी के अंदर लाल स्याही के पेन से आप पास में अपना रख लें। मैं बताऊंगा, वैसे आपको कागज़ के ऊपर लिखना है, मैं आपको फ़ोटो भी दिखाऊंगा उसका कैसे लिखना है। एक थाली में चांदी के और कुछ एक दो रुपये पाँच रुपये के सिक्के थाली में सजा लेवें। अगर आपके पास में नोटों की गड्डी है तो भी वह अपने पास में वहाँ पूजन में रख लेवें। और घर में सोने चांदी के जितने गहने जेवर हैं वह भी आप सब एक थाली में सजाकर रख लें। शुद्धिकरण का मंत्र पूजा करने से पहले उस स्थान को शुद्धिकरण करना बहुत ज़रूरी होता है। तो शुद्धिकरण का मंत्र मैं आपको बता देता हूँ। इस मंत्र को आप तीन बार पढ़ें और सभी स्थान पर छींटे ऐसे ऐसे कर देवें।
बाएं हाथ में आप थोड़ा जल लेवें, फिर दाहिने हाथ से यह मंत्र पढ़ें। अगर आप नहीं पढ़ रहे तो मैं पढ़ रहा हूँ, आप मेरे साथ साथ में इस पूरे स्थान को शुद्धिकरण कर लेवें। मंत्र मैं बोल रहा हूँ, आप छींटे देते रहें। मैं तीन बार मंत्र बोलूँगा, आप छींटे चारों तरफ देते रहें। ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी अत्र आगच्छ आगच्छ अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठः ठः ठः। यह जो मंत्र है इसको आह्वान के रूप में मैंने बोला है। अब मैं इसको माता जी को आह्वान कैसे किया जाता है यह मैं आपको बता रहा हूँ। आप मेरे को देखकर इस प्रकार से माता जी का आह्वान अपने घर के अंदर करें। ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी अत्र आगच्छ आगच्छ अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठः ठः ठः। ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी अत्र आगच्छ आगच्छ अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठः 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 ठः। ओम ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी अत्र आगच्छ आगच्छ अत्र तिष्ठ तिष्ठ ठः ठः ठः। यह मंत्र तीन बार बोलकर माता जी की स्थापना जहाँ फोटो रखी है वहाँ तक ये जैसे मैंने हाथ लगाया, मेरे सामने जो है माता जी की मूर्ति रखी है, तो मैंने यहाँ पर स्थापना की है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जल के छींटे आप अपने बाएं हाथ में जो है पानी रखें और छींटे डालते रहें। मैं आपको शुद्धिकरण करके मंत्र बोल रहा हूँ, तो माता जी के फोटो पर सामान जो आपने पूजा का रखा है वहाँ सब करें। ओम अमृते अमृत भवे अमृत वर्षणी अमृत वर्ष्य अमृत वर्ष्य स्वाहा। ऐसे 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 पानी के छींटे ऐसे डालें आप। <clears throat> फिर माता जी के चंदन है, सेंट है, चुनरी है, फल है, मिठाई आदि जैसे जैसे मैं बोलूं वह आप समर्पित करते रहें। सबसे पहले जो है जल समर्पण करने के लिए आप जो है एक छोटा बर्तन आगे माता जी के रख दें और एक लोटे में जल भरा है, एक चम्मच रख साथ में रखें। मैं मंत्र बोलूँगा तो वैसे आप उनको जल समर्पित कर देना। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी जलम समर्पयामि। जल चढ़ाएं आप। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी कुमकुम समर्पयामि। कुमकुम का तिलक जो है माता जी को, गणेश जी को, लक्ष्मी जी को, सरस्वती माता को, या आपके जो भी है घट स्थापना की है, दीपक चालू है, सब स्थान पर एक कुमकुम का वह टीका लगाते रहे।
अब माता जी को चंदन समर्पित करना है। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी चंदनम समर्पयामि। इसके बाद में माता जी को जो सेंट फूले लाए हैं वह माता जी को सेंट फूले लगाए, चुनरी उड़ाए करें, यह सारे काम आप माता जी का जो भी श्रृंगार है करने वाला है वह करें। माता जी को अब चुनरी उड़ाने के लिए मैं जो मंत्र बोलूँगा वस्त्र के लिए, तो आप माता जी को चुनरी उड़ा देना। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी वस्त्रम समर्पयामि। माता जी के चुनरी आप जो लाए हैं सलमा सितारों से, लेस से जो है सजी हुई है, उसको आप जो है माता जी को ओढ़ा देवें। अब मैं आपको माता जी को अब हार पहनाना है, फूल चढ़ाना है, तो मैं मंत्र बोल रहा हूँ, आप फूल हार हाथ में ले लेवें और माता जी को पहना देवें। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी फूल हारम समर्पयामि ही। और फिर फूल हार पहनाने के बाद में थोड़ा ऐसे चावल लेके माता जी के आगे ऐसे ऐसे डाल देवें। फिर मैं आप हाथ में दीपक ले लेवें, मैं मंत्र पढ़ रहा हूँ दीपक के लिए, तो दीपक माता जी को भेंट करना है, यानी दीपक सामने आप माता जी के घुमा देना। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी धूपम समर्पयामि। ऐसे अगरबत्ती, दीपक ये जो है आप बार बार माता जी के आगे घुमाएं। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी दीपम समर्पयामि, ऐसे कर दें। उसके बाद में जो आप माता जी को भेंट करने के लिए फल लाए हैं, वो रसदार फल होंगे, तरबूज है, सेब है या अन्य सिंगोड़ा आदि है, कई प्रकार के फल आते हैं, आप लाए हैं तो वह माता जी को भेंट करें। मंत्र मैं बोल रहा हूँ, ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी फलम समर्पयामि, फल समर्पित कर दें। अब आपने जो बाजार से मिठाई ली है या घर के अंदर मिठाइयाँ बनाई है, लापसी है, खीर है या जो भी आपने घर में बनाया है, वह मिठाई आप छोटा-छोटा कटोरी में अलग-अलग रख लें। और मैं बोल रहा हूँ मंत्र, आप माता जी को जो है वह मिठाई समर्पित करते रहें। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी नैवेद्यम समर्पयामि ही, मिठाई का भोग माता जी को लगाएं। अब जो है सब जो हमारे पास में सामान लाए थे पूजा का, वह सब हमने माता जी को समर्पित किया है। जो कुछ बाकी रहा है, लौंग है, इलायची है या अन्य प्रकार के जो भी है सामान है, वह सब आप समर्पित करें अब। और साथ में ये सारा सामान जो समर्पित करने के साथ में ही दक्षिणा भी आप जो है माता जी के आगे अपनी शक्ति के अनुसार वह कर देवें। अ, मैं मंत्र बोल रहा हूँ, आप दक्षिणा, लौंग, इलायची, ये जो सब सामान है वह माता जी के आगे कर देवें। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी दक्षिणां समर्पयामि। हे माँ, आपका दिया हुआ धन आपको ही समर्पित है, आप स्वीकार करें और हमें जो है आशीर्वाद प्रदान करें। धन दान से, सुख समृद्धि से आप अपना आशीर्वाद देकर हमें सुख समृद्ध बनाएं। इसके बाद में आपके पास में जितने भी चांदी के सिक्के हैं या आपने जो नोटों की गड्डी है वह, और जो थाली में आपके हार गहने जेवर वगैरह जो है थाली में सजा लिए होंगे, अब आप इन सब की कुंकू से वहाँ पूजा करें और उसमें से अपनी तरफ से भी कुछ और नगद जो है मिला करके वहाँ रख दे माता जी के आगे, और फिर यही सब कुछ जो है दक्षिणा के रूप में माता जी को भेंट करना है। इन इतनी पूजा करने के बाद में आपको एक सफ़ेद कागज़ के ऊपर लाल स्याही से, जैसा कि आप मेरे साथ में स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, श्री का एक पहाड़ बनाया हुआ है। पहाड़ इस तरह से बनाया हुआ है, इसमें सारे के सारे जो शब्द है वह श्री श्री लिखे हुए हैं। ऊपर एक बार श्री, उसके नीचे दो बार श्री, तीन बार श्री, चार बार श्री, पांच बार श्री, छह बार श्री, सात बार श्री, आठ बार श्री और नौ बार श्री। यानी कि जब वो आप श्री श्री का ऐसा लिखेंगे स्थान छोड़ छोड़ कर, तो यह एक पहाड़ जैसा बन जाता है। आपको इसी प्रकार से श्री लिखना है और इस प्रकार से नौ लाइनों में पहाड़ की आकृति में श्री लिखना है। इसके नीचे क्रम से इस प्रकार लिखें तो आप, मैं जो बोलूँगा वह इस श्री के नीचे लिखना है। मैं जैसे जैसे बोलूं आप उस कागज़ के ऊपर आपने श्री बनाया होगा, ऐसे टाइम काफ़ी लगता है लिखने में, आप आराम से लिखो। <clears throat> लिख लेने के बाद में इसी जगह पर आप इसके नीचे जो मैं बोलूँगा वह शब्द लिखते रहें। जो लिखना है वह आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। सबसे पहले लिखना है ओम ह्रीं श्री नमः। उसके बाद में लिखना है श्री भरत चक्रवर्ती की पदवी होवे। उसके बाद में तीसरी, आप एक लाइन में ये सारी चीज़ें आगे लिखते जाएं, ऐसे ऐसे ऊपर से नीचे लिखेंगे तो शायद आपका पन्ना भी छोटा पड़ जाएगा, इसलिए एक लाइन में आप जो है वह लिखते रहें। पहला लिख लिया होगा आपने ओम ह्रीं श्री नमः। दूसरा आपने लिख लिया होगा भरत चक्रवर्ती की पदवी हुए। तीसरा लिखना है श्री कय्यवन्ना जी का सुख सौभाग्य हुए।
फिर लिखना है श्री सरस्वती जी की कृपा हुए। फिर लिखना है श्री बाहुबली जी का बल हुए। फिर लिखना है श्री अभय कुमार जी की बुद्धि हुए। फिर लिखना है आपको श्री धन्ना शालीभद्र जी की रिद्धि हुए। फिर उसके आगे लिखना है आपको ओम ह्रीं श्री ऋषभ जिनाय नमः। उसके बाद में आपको लिखना है ओम ह्रीं श्री महावीर जिनाय नमः। इतना लिखने के बाद में आप इस कागज़ पर, आप चाहे एक सफ़ेद कागज़ पर या अपने डायरी में, अपने बही खाते में कहीं भी ये लिखा है तो जहाँ लिखा है इसके ऊपर आप जो है कुंकू के छींटे देवें। और कुंकुम के छींटे देते समय आपको कौन सा मंत्र बोलते हुए छींटे देना है इसके ऊपर मैं आपको मंत्र बता रहा हूं। आप स्क्रीन के ऊपर भी यह मंत्र देख रहे हैं। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का जाप बोलते हुए करते रहें। और जो आपने ये श्री का पहाड़ लगाया है और बाकी के जो शब्द मैंने बोले वाले लिखे हैं, इनके ऊपर पांच बार जो है कुंकू के छींटे देकर इसका पूजन कर लेवें। उसके बाद में <clears throat> इस कागज को आप एक जगह रख दें माता जी के चरणों में। फिर कच्चा दूध है उससे आप जो है पंचामृत का जो सामान आप लाए होंगे, शहद, घी, दही वगैरह वगैरह, तो वह सारा जो है मिला करके पंचामृत बना ले। और फिर आपके पास में जितने सिक्के हैं, चांदी का सिक्का भी हो सकता है, चांदी के सिक्के को आप तो नहीं धोएंगे पंचामृत से तो भी चलेगा, धो लेवें तो भी अच्छा है। बाकी के जो ये प्रचलन के सिक्के आपने थाली में सजाए, एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया, पच्चीस, बीस रुपये का, इन सबको आप पंचामृत से धोने के बाद में शुद्ध पानी से धो लेवें। और इन सिक्कों पर और जेवरात के ऊपर यह जो मंत्र मैंने आपको बताया, ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र को बोलते बोलते पैसों पर, सिक्कों पर, जेवरात पर, नोटों की गड्डी पर आप छींटे ऐसे मारे, छींटे कर देवें तो माता जी का जो है धन का पूजन भी आपके इसमें साथ में हो जाता है। पूजा करने के बाद में <clears throat> जो है एक धूपिए में आप कुछ सूखे नारियल की चिटक रख लेवें और उसके ऊपर कपूर आदि रखें और कपूर को जलाएं और फिर खड़ा होकर के माता जी लक्ष्मी जी की जो है आरती, आप उस आरती को गाएं। अगर आपको आरती नहीं आती है तो आप मोबाइल आदि में, स्पीकर आदि में, किसी में भी महालक्ष्मी माता की आरती चालू कर लेवें और जब तक आरती चले तब तक ये धूपिया जो है वह वहाँ माता जी के सामने ऐसे घुमाते रहें। जब आरती पूरी हो जावे तो उसके बाद में यह जो आपने धूपिया किया है, जोत जलाई है माता जी के आगे, यह पूरी जोत पूरे घर के अंदर क्लॉकवाइज आपको घूमते हुए पूरे घर में आगे पीछे ऊपर नीचे सब जगह घुमाना है। इससे यह माना जाता है कि लक्ष्मी माता की हमने स्थापना की, पूजा की और लक्ष्मी माता के आगे जोत जलाई। इस जोत से पूरे घर के अंदर रोशनी हुई और जो अंधकार है, जो नेगेटिविटी है, जो कोई बुरा प्रभाव है, वह सारा जो है इस अग्नि में, इस माता की जोत में जलकर भस्म हो गया। आपका घर जो है अग्नि से धुलकर साफ हो गया, पवित्र हो गया और आप पूरे घर में जलाने के बाद में वह धूपिया माता लक्ष्मी जी के आगे रख दें। यह जो अग्नि है यह आपके घर में कहीं भी अंधकार, कहीं भी नेगेटिविटी, कहीं भी दरिद्रता या कहीं भी ऐसी विपरीत स्थितियां नहीं रहने देगी। इससे आपको सबसे मुक्ति मिल जाएगी और आपका घर जो है वह पॉजिटिव एनर्जी से भर जाएगा। इतना सब करने के बाद आप वहीं बैठकर माता जी के, लक्ष्मी माता के मंत्रों की माला करें और इस प्रकार से आज के दिन जो है माँ लक्ष्मी की शारदा, आज के दिन महालक्ष्मी पूजन के साथ साथ में जो है वह शारदा पूजन भी किया जाता है। तो बहुत लोग शारदा पूजन भी करते हैं और जो है यह जो पूजा अभी तक आपने की, आरती की, यहाँ तक आपकी आज की लक्ष्मी माता की पूजा है वह पूरी हुई है। अब मैं आपको जो है यह बताता हूँ कि आप माला करें, लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें, श्री लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें और वहाँ बैठकर माता जी के ध्यान, जो फोटो है, मूर्ति है, उसको बड़ा प्यार से ध्यान से देखें। इससे आपके जीवन में जो है माता जी का जिसको हम देखते हैं उसका प्रभाव हमारे अंदर आता है। तो माता जी का, लक्ष्मी जी का वास आपके शरीर में होगा, आपके लिए यह बहुत अच्छी बात है, शुभ होगा। अब मैं आपको नौ मंत्र, जैसा कि मैंने बताया था वीडियो के अंत में बताऊंगा, तो यह नौ मंत्र मैं आपको बता रहा हूं। आप ध्यान से इस मंत्रों को देखें और ये सारे के सारे चमत्कारिक मंत्र है, ये मान लें आप, क्योंकि इस मंत्रों का लाभ मैं तो कई वर्षों से ये बता रहा हूँ, कई लोगों ने उठा लिया और ये मंत्र सिद्ध हो गए और उनका फल भी उनको मिल रहा है। तो पहला मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ, यह पद्मावती का, पद्मावती माता का सौभाग्य मंत्र है। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ब्लूं पद्मावती मम वरम देहि देहि फट स्वाहा। यह पहला मंत्र है, आप इस, आपने स्क्रीन के ऊपर देखा है। दूसरा है अकस्मात धन प्राप्त करना हो तो क्या मंत्र आपको करना चाहिए, यह भी आप देख लें स्क्रीन के ऊपर। ओम ह्रीं श्रीं पद्मावती सर्व कल्याण रूपे राम ह्रीं राम द्रीम द्रोम नमे। तीसरा मंत्र है, अगर आपका सरकार के साथ में, कानून के साथ में कोई भी ऐसा दावा, केस या मतभेद चल रहा है तो उसको सरकार की तरफ से जो भय है आपको, वो भय दूर करने के लिए मैं आपको मंत्र बता रहा हूँ। स्क्रीन पर आप देखें, अगर चाहें तो आप यह मंत्र भी भय मुक्त होने के लिए कर सकते हैं। ओम ह्रीं पद्म वज्रे नमः, यह मंत्र है, इसे राजभय दूर होता है। चौथा मंत्र है रोजगार प्राप्ति का मंत्र। ओम ह्रीं पद्मे राज्य प्राप्ति किलम कुरुम कुरुम नमः, यह रोजगार प्राप्ति का मंत्र है। पांचवा है व्यापार में वृद्धि करने के लिए आपको मैं मंत्र बता रहा हूं, स्क्रीन पर भी आप देख रहे हैं। ओम नमो भगवती पद्मावती सर्वजन मोहिनी सर्वकल्याणम मम विकट संकट सहारणी मम महामनोरथ पूर्णी मम सर्वचिंताचूर्णी ओम पद्मावती नमः स्वाहा। यह मंत्र है। आप यह मंत्र थोड़ा लंबा है इसलिए मैं एक बार दोबारा आपके सामने पढ़कर बता देता हूँ, आप ध्यान से सुने। और इस मंत्र का जाप करने से आपके जीवन के जो धन से संबंधित, सम्मान से संबंधित या अन्य प्रकार की कोई समस्या है उससे आप मुक्ति पा सकते हैं। ओम नमो भगवती पद्मावती सर्वजन मोहिनी सर्व कार्यकरणी मम विकट संकट हारिणी मम कार्य करणी मम विकट <clears throat> संकट सहारणी मम महामनोरथ पूर्णी मम सर्वचिंताचूर्णी ओम पद्मावती नमः स्वाहा। यह मंत्र। छठा मंत्र है ओम रक्षमा देवी पद्मे, ओम रक्षमा देवी पद्मे, यह मंत्र है। सातवां मंत्र भी माता लक्ष्मी जी का है। पद्मावती माता, लक्ष्मी माता एक ही रूप में होते हैं, इसलिए आप सातवां मंत्र देखें। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं भगवती माँ पद्मावती नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं मम भगवती माँ पद्मावती नमः। यह मंत्र माता लक्ष्मी जी का है, पद्मावती माता का भी है। और आठवां जो मंत्र है वह इस प्रकार से है। ओम पद्मावती मम दर्शय दर्शय मनोरथ पूर्ण यशम देहि देहि स्वाहा। श्री सूक्त और श्री लक्ष्मी सूक्त पाठ इस दिन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस लक्ष्मी सूक्त और श्री लक्ष्मी सूक्त में पद्मावती देवी का नाम आता है, अर्थात माँ लक्ष्मी जी का और माँ पद्मावती दोनों का नाम अलग-अलग नहीं है, एक ही रूप है।
अब मैं नौवां मंत्र बताता हूँ। सरस्वती मंत्र है जो बच्चे पढ़ते हैं या जिनका जैसे कानून से संबंधित काम होता है तो नया नया आता है, सीखना पड़ता है, प्रोफेसर है, टीचर है, इन लोगों के लिए है। ओम ह्रीं श्रीं सरस्वती देवी विद्या बुद्धि यशम देहि देहि नमः। इस प्रकार से जो है आप पूजन करें और माता जी की आरती करें। आरती के जो है एक थाली में दीपक, अगरबत्ती, धूप और एक पान आदि सामने घुमाते हुए आप आरती करें। इस प्रकार से पूरा जो है लक्ष्मी पूजन आपका संपन्न होगा। आपके ऐसा करने से घर के अंदर रिद्धि सिद्धि, धन दौलत, ऐश्वर्य, यश, मान, प्रतिष्ठा, पद, सुख, अखूट संपत्ति, आपसी प्रेम और निरोगी काया को आप प्राप्त करेंगे। जो भी आप दर्शक है इस यति विधि से पूजन करेंगे उसके साथ में हमेशा माँ लक्ष्मी जी और मेरा आशीर्वाद सदैव बना रहेगा। मैं आपको दीपावली पर्व की फिर से हार्दिक शुभकामना देता हूँ। आपका आने वाला साल अच्छा बीते, सुखमय हो, मंगलमय हो, आपकी सुख समृद्धि बढ़े, यह मेरा आशीर्वाद आपके साथ में। आपको सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामना।